हेलो दोस्तों, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे चटपटी आलू की सब्ज़ी, जिसको आप बिना ताम झाम के बहुत ही जल्दी बना सकते हैं और इसको आप दोपहर में बनाइए। दोपहर में जब आप लंच करें, दाल चावल रोटी के साथ आप इस सब्ज़ी को भी ऐड करें, बहुत टेस्ट इसका अच्छा होता है और बच्चे बड़े सभी इसको बहुत ही प्यार से खाते हैं दोस्तों। तो इस सब्ज़ी को बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, लगभग पंद्रह मिनट में ये सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाती है। तो इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिए हैं आलू, चार हमने आलू ले लिए थे और यहाँ पर हमने एक बड़ा प्याज हमने काट लिया है लंबे पीस में और लहसुन और हरी मिर्च हमको लेनी है, हमने छोटा छोटा काट लिया है। और अब हम कढ़ाई को गैस पे रखेंगे। कढ़ाई गर्म होने के बाद हम डालेंगे दो चम्मच सरसों का तेल। सरसों का तेल जब हमारा गर्म हो जाएगा तो हम इसमें लहसुन और कटी हुई हरी मिर्ची डाल देंगे और इनको हम अच्छे से भून लेंगे। जब ये हमारे लहसुन अच्छे से पक जाएँगे, हरी मिर्च पक जाएगी तो हम इसमें डायरेक्ट कटी हुई आलू और प्याज डालेंगे। हम इसमें अभी मसाले ऐड नहीं करेंगे। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर आलू और प्याज डाल देना है और डालने के बाद इसको हम अच्छे से भून लेंगे चला चला के। लगभग पाँच मिनट हम इसको ऐसे ही भूनेंगे और उसके बाद हम इसमें मसाले डालेंगे। मसाले हम नॉर्मल मसाले डालेंगे जो हम रोज़ की सब्ज़ी में यूज़ करते हैं। हल्दी, धनिया पाउडर, गरम मसाला और लाल मिर्ची पाउडर डाल देंगे और डालने के बाद इसको हम अच्छे से चला देंगे। यही मसाले हैं जो कि हम सब्ज़ी में बनाते हैं, अक्सर सभी लोग यही मसाले डालते हैं और इसको हम चलाएंगे। चलाने के बाद हम इसमें स्वादानुसार नमक ऐड कर देंगे। नमक डालने के बाद भी हम चला देंगे और एक प्लेट ढक देंगे, इसको हम बंद कर देंगे। दो तीन मिनट के बाद हम फिर से प्लेट हटाएंगे और इसमें हम टमाटर डाल देंगे। टमाटर डालने के बाद हम इसको फिर से ढक देंगे। गैस को हम बहुत तेज़ नहीं करेंगे, मीडियम फ्लेम पे हम रखेंगे इसको और फिर से हम ढक्कन लगा देंगे। लगभग पाँच मिनट के बाद हम फिर से प्लेट हटाएंगे। आप देख सकते हैं कि ये सब्ज़ी हमारी बनकर रेडी है। ये आलू के जो पीस थे हमने बहुत पतले पीस बनाए थे, इसलिए ये सब्ज़ी हमारी जल्दी बन गई है। तो अगर आप झटपट बनाना चाहती हैं तो इसकी पतली पीस काटिए, इससे आलू बहुत जल्दी पकेगा। ये हमारा नया आलू है जो कि इस समय नया आलू चल रहा है, तो हमने नए आलू से सब्ज़ी बनाई है। आप लोग इस सब्ज़ी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। सब्ज़ी पकने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे। कटा हुआ हरा धनिया हम ऊपर से डाल देंगे और डालने के बाद जब हम खाना खाएंगे दोपहर में तो हम ये सब्ज़ी खाएंगे। इस सब्ज़ी को आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करें दोस्तों।
ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। जब कोई सब्ज़ी ना हो तो आप आलू से इस तरह से सब्ज़ी बनाइए। प्याज को बिल्कुल भून के मत बनाइए, इसी तरह से कच्चे प्याज से आप सब्ज़ी बनाइए, बहुत अच्छी लगेगी। इसका स्वाद बिल्कुल अलग रहता है क्योंकि इसके प्याज हम तेल में नहीं पकाते हैं। ये हमारे जो प्याज होते हैं ये आलू के साथ पकते हैं, इसलिए खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। और ये हमने दूसरे बर्तन में सब्ज़ी पलट ली है और ये सब्ज़ी हम सर्व करेंगे। इस सब्ज़ी को आप चावल के साथ, रोटी के साथ, पराठा के साथ, पूड़ी के साथ आप चाहे जैसे खाएं, ये आपको बहुत अच्छी लगेगी। तो आप सभी लोग इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। आलू की ये साधारण सी सब्ज़ी एक बार ज़रूर बना के खाएं। वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके भी बताएं दोस्तों। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।